हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे what if analysis. तो इसको करने के लिए यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे जाने के बाद यहाँ पे what if analysis यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास तीन ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट है सिनेरियो मैनेजर, उसके बाद है गोल सीक, उसके बाद है डेटा टेबल। इन तीनों को हम यहाँ पे डिटेल में करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम करेंगे गोल सीक के बारे में, इसको यहाँ पे समझेंगे। तो यहाँ पे दिया गया प्रोडक्ट नेम बीट, यहाँ पे इसका प्राइस है पर केजी, यहाँ पे 16 है। इसके बाद क्वांटिटी ये भी केजी में है, ये 14 है। यहाँ पे हम निकालेंगे टोटल सेल। तो टोटल सेल यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, ये इक्वल टू आ गया। इसके बाद क्वांटिटी इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे 14 पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया बी फोर। इसके बाद मल्टीप्लाई ये लगाया, मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे प्राइस ये 16 है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया बी थ्री, ये देखो बी कॉलम और थ्री रो, बी थ्री आ गया। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये टोटल सेल जो है यहाँ पे 224 यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पे हम टोटल सेल यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर हम यहाँ पे सपोज करो प्राइस चेंज करते हैं, यहाँ पे 17 किया, ये 17 लिखा, एंटर प्रेस किया, तो ये देखो यहाँ पे टोटल सेल चेंज हो जाएगी। अगर हम यहाँ पे क्वांटिटी ये चेंज करेंगे, सपोज करो यहाँ पे 14 है, यहाँ पे हमने 11 लिखा, ये 11 एंटर प्रेस किया, तो ये देखो यहाँ पे टोटल सेल जो है यहाँ पे चेंज हो जाएगी। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे पास यहाँ पे टोटल सेल 200 यहाँ पे हो जाए, तो 200 करने के लिए हमें यहाँ पे प्राइस कितना बढ़ाना पड़ेगा या हमें क्वांटिटी कितनी बढ़ानी पड़ेगी, इन दोनों में से एक हम यहाँ पे लेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ पे प्राइस लेंगे। तो प्राइस लेने के लिए हम यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे, इसके बाद what if analysis यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद गोल सीक यहाँ पे जाएंगे। गोल सीक पे जाने के बाद ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे गोल सीक सेट सेल यहाँ पे बी फाइव ये हमने यहाँ पे रखा हुआ टोटल सेल, इस सेल नेम को हम यहाँ पे रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे टू वैल्यू, तो टू वैल्यू में हम वैल्यू यहाँ पे सेट करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे 200 ये वैल्यू यहाँ पे सेट की। सेट करने के बाद बाय चेंजिंग सेल, तो यहाँ पे हम कोई भी ऑप्शन लेंगे, जैसे यहाँ पे प्राइस इसको भी ले सकते हैं या क्वांटिटी इसको भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे प्राइस को लेंगे कि हमें कितना प्राइस यहाँ पे बढ़ाना पड़े कि यहाँ पे 200 हो जाए। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, बाय चेंजिंग सेल यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद ये सेल नेम बी थ्री यहाँ पे क्लिक करेंगे प्राइस के ऊपर, ये देखो 17 यहाँ पे क्लिक किया।
ये सेल नेम यहाँ पे आ गया। आने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे हमें ये प्राइस यहाँ पे लगाना पड़ेगा। इस प्राइस को लगाने से हमारे पास यहाँ पे टोटल सेल जो है 200 यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हमें 300 चाहिए टोटल सेल, तो हमें यहाँ पे क्वांटिटी कितनी बढ़ानी पड़ेगी, तो इसको यहाँ पे हम करके देखते हैं। फिर यहाँ पे टोटल सेल यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद फिर यहाँ पे डेटा टैब पे गए। डेटा टैब पे जाने के बाद what if analysis यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद गोल सीक यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गोल सीक डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है सेट सेल, तो सेट सेल हमने ये रखा हुआ है 200, यहाँ पे बी फाइव ये रखा हुआ है। टू वैल्यू यहाँ पे हम भरेंगे 300, हम यहाँ पे 300 चाहिए। इसके बाद कितनी क्वांटिटी होनी चाहिए, फिर हम यहाँ पे बाय चेंजिंग सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बी फोर, यहाँ पे ये 11 है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सेल नेम अपने आप ही यहाँ पे आ जाएगा बी फोर। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो हमें क्वांटिटी जो है यहाँ पे 16.5 करनी पड़ेगी, तब जाके हमारे पास यहाँ पे टोटल सेल जो है 300 यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे गोल सीक फार्मूले का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम डेटा टेबल के बारे में जानेंगे। तो ये क्वांटिटी अलग-अलग क्वांटिटी यहाँ पे दी गई है। इस क्वांटिटी के हिसाब से हम यहाँ पे टोटल सेल निकालेंगे कि टोटल सेल यहाँ पे कितनी हुई। तो इस टेबल के ज़रिए ये यहाँ पे हम टेबल निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्वांटिटी इसके आगे यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, ये इक्वल टू लिखा। लिखने के बाद अब हम इस टेबल के ज़रिए इसको निकालेंगे। तो ये हमारे पास टोटल सेल यहाँ पे 300 है, तो हम 300 इस सेल पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फाइव, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया। जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये जो वैल्यू है यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये वैल्यू यहाँ पे आ गई। इसके बाद हम रेंज को सिलेक्ट करेंगे कि कितनी रेंज का हमने यहाँ पे टोटल सेल निकालनी है। ये रेंज सेलेक्ट की। रेंज सेलेक्ट करने के बाद फिर डेटा टाइप पे जाएंगे। फिर इसके बाद what if analysis इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे डेटा टेबल ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये हमारे पास डेटा टेबल डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन है, रो इनपुट सेल तो हमने यहाँ पे रो इनपुट सेल इसको ब्लैंक रखना है। ये देखो ये दिया गया है। तो हमारे पास क्या है, यहाँ पे क्वांटिटी है। तो ये देखो क्वांटिटी जो है ये कॉलम में दी गई है, ये कॉलम है पूरा, ये कॉलम में दी गई है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉलम इनपुट सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये क्वांटिटी है तो ऊपर वाले टेबल पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो क्वांटिटी यहाँ पे दी गई है 16.5, तो यहाँ पे 16.5 यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जितनी क्वांटिटी है, ये देखो यहाँ पे 20 क्वांटिटी है, तो इसके हिसाब से ये टोटल सेल हुई। ये 22 है, इसके हिसाब से ये टोटल सेल हुई। ये 23 है, इसके हिसाब से ये टोटल सेल हुई। और यहाँ पे 26 है, तो इसके हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल ये आ गई। इसके बाद ये तो हो गया यहाँ पे कॉलम के हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल निकालनी है। अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि रो के हिसाब से टोटल सेल निकालनी है तो सपोज करो इसको हम यहाँ पे डिलीट करते हैं। ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ये यहाँ पे प्राइस दिया गया है, तो प्राइस जो है यहाँ पे रो के हिसाब से दिया गया है 17, 18, 19, 20। इसके बाद यहाँ पे हम रो के हिसाब से टोटल सेल निकालेंगे। तो टोटल सेल कैसे आएगी, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद ये जो है टेबल यहाँ पे टोटल सेल 300 है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये सेल नेम आ जाएगा। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद ये रेंज हम सेलेक्ट करेंगे। ये देखो ये जितनी भी रेंज है इसको सेलेक्ट किया। ये रेंज, ये देखो ये रेंज हमने सेलेक्ट की। सेलेक्ट होने के बाद फिर डेटा टेबल पे जाएंगे। इसके बाद what if analysis यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद डेटा टेबल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। तो पहले यहाँ पे हमने कॉलम इनपुट सेल इसको किया, अब यहाँ पे हम रो इनपुट सेल इसको करेंगे। तो यहाँ पे हम प्राइस को रखेंगे। पहले हमने यहाँ पे क्वांटिटी को रखा, यहाँ पे हम प्राइस को रखेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया, रो इनपुट सेल यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद रो में हमने यहाँ पे प्राइस लिखा हुआ है, ये 17, 18, 19, 20 या ये प्राइस है। ये जो प्राइस यहाँ पे लिखा हुआ है इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो ये सेल नेम यहाँ पे आ गया। आने के बाद इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास ये जो है टोटल सेल यहाँ पे आ जाएगी। तो ये 17 इसके हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल आई हुई है, ये 18 इसके हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल है, ये 19 और ये 20 के हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल यहाँ पे आई हुई है। इसके बाद यहाँ पे हम डेटा टेबल में रो के हिसाब से और कॉलम के हिसाब से टोटल सेल यहाँ पे निकालेंगे। तो इसको यहाँ पे डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। इसके बाद हम यहाँ पे क्वांटिटी लिखते हैं, जैसे यहाँ पे क्वांटिटी लिखी है हमने ट्वेंटी, इसके बाद ट्वेंटी फोर, इसके बाद ट्वेंटी फाइव, इसके बाद ट्वेंटी सिक्स, ये हमने यहाँ पे क्वांटिटी लिखी। इसके बाद डेटा टेबल को हम रो के हिसाब से और कॉलम के हिसाब से समझेंगे। तो यहाँ पे रो में दिया गया है प्राइस, ये देखो प्राइस 17, 18, 19, 20 ये प्राइस है और यहाँ पे ये क्वांटिटी है 20, 24, 25, 26 ये क्वांटिटी है। तो अब हम यहाँ पे टोटल सेल यहाँ पे निकालेंगे। तो टोटल सेल कितनी हुई, तो इसको निकालने के लिए हम यहाँ पे ये जो ब्लैंक है सेल यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लगाया। लगाने के बाद ये गोल सिक यहाँ पे ये जो डेटा है यहाँ पे टोटल सेल 300 है, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ गया बी फाइव। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो टोटल सेल ये जो है 300 यहाँ पे आ गई। इसके बाद हम यहाँ पे टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ये जितनी रेंज है हमने सेलेक्ट की। इसके बाद हम यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे। डेटा टाइप पे जाने के बाद what if analysis यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद डेटा टेबल यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डेटा टेबल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम करेंगे रो इनपुट सेल। तो रो में क्या दिया गया है, ये देखो रो में प्राइस दिया गया है। तो यहाँ पे प्राइस पे क्लिक करेंगे। ये देखो प्राइस यहाँ पे क्लिक किया तो ये रो इनपुट सेल में ये सेल नेम आ जाएगा बी थ्री। ये देखो बी कॉलम है और थ्री रो है। इसके बाद नीचे दिया गया है कॉलम इनपुट सेल, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कॉलम में क्या है, ये क्वांटिटी लिखी हुई है। ये देखो ये क्वांटिटी है। तो यहाँ पे ये क्वांटिटी ये गोल सिक टेबल है और यहाँ पे क्वांटिटी इसके ऊपर क्लिक करेंगे 16.5, इस सेल पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फोर। इसके बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये यहाँ पे हमारे पास टोटल सेल यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे रो के हिसाब से और कॉलम के हिसाब से यहाँ पे टोटल सेल यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसके बाद आगे हम करेंगे सिनेरियो मैनेजर। तो सिनेरियो मैनेजर इसका यूज़ इसलिए किया जाता है, सपोज़ करो ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यू दी गई है, अगर हम ये चाहते हैं कि ये वैल्यू हम सेव करके रखें, अगर कोई दूसरा यहाँ पे चेंजिंग कर दे तो ये हम दोबारा से इसको देख सकें। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे सिनेरियो मैनेजर का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्राइस और क्वांटिटी इसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ये देखो दोनों सेल को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, प्राइस के सेल को भी सिलेक्ट किया और क्वांटिटी के सेल को भी सिलेक्ट किया।
सेलेक्ट करने के बाद अब हम यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे और यहाँ पे what if analysis यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर जो है वो है सिनेरियो मैनेजर, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सिनेरियो मैनेजर डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सबसे पहला जो यहाँ पे टैब है वो है ऐड, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिनेरियो नेम, ये यहाँ पे सिनेरियो नेम है, तो सिनेरियो नेम यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो सपोज करो यहाँ पे हमने लिखा मार्च, ये मार्च हमने यहाँ पे लिखा। मार्च लिखने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे हमने ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये मार्च यहाँ पे ये सेव होके आ जाएगा। इसके बाद इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद ये देखो यहाँ पे कोई चेंजिंग करता है। सपोज करो यहाँ पे लिखा एट और यहाँ पे लिखा नीचे क्वांटिटी नाइन और फिर एंटर प्रेस किया। तो एंटर प्रेस करने पे ये यहाँ पे टोटल सेल चेंज होगी। अगर हम ये देखना चाहते हैं कि हमारे पास पुरानी जो यहाँ पे प्राइस था और क्वांटिटी थी वो क्या थी, तो इसको देखने के लिए हम सिनेरियो मैनेजर का यूज़ करेंगे। तो सिनेरियो मैनेजर को देखने के लिए हम फिर यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे जाने के बाद what if analysis यहाँ पे क्लिक किया, सिनेरियो मैनेजर यहाँ पे क्लिक किया। सिनेरियो मैनेजर पे क्लिक करने के बाद ये सिनेरियो मैनेजर डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है मार्च, ये देखो हमने सेव करके यहाँ पे रखा था मार्च, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे दिए गया टैब शो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो पुराना प्राइस था यहाँ पे ये आ गया और पुरानी यहाँ पे क्वांटिटी थी लिखी हुई ये आ गई और ये टोटल सेल उसकी यहाँ पे आ गई। तो इस तरह से हम यहाँ पे सिनेरियो मैनेजर का यूज़ कर सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने यहाँ पे मार्च यहाँ पे सेव करके रखा हुआ है इसको डिलीट करना है, तो हम मार्च के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे। तो डिलीट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जो हमने सेव करके रखा था वो यहाँ से चला गया। इसके बाद यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे सिनेरियो मैनेजर का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सिनेरियो मैनेजर, गोल सीक और डेटा टेबल के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।